सोने से पहले दूध के साथ सिर्फ एक चम्मच खा लीजिए, कमजोर से कमजोर आंखें ठीक हो जाएंगी। आंखों की रोशनी बढ़ाने और चश्मा हटाने का रामबाण नुस्खा। नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Rudra Home Remedies में। आज मैं आपको आंखों की रोशनी बढ़ाने और चश्मा हटाने का बहुत ही जबरदस्त home remedy बताने वाला हूं, जिसका रिजल्ट शत प्रतिशत है। इस Remedy को बहुत से लोगों ने आजमाया है। आप इस Remedy को आजमाइए और इसके फायदे उठाइए। दोस्तों, अगर आपको मोतियाबिंद की शिकायत है तो उसमें ये फायदा करेगा। आंखों से अगर पानी आ रहा है या फिर बार बार आपकी आंखें दुखने की समस्या होती हो, आपका दिमाग थोड़ा सा काम करते ही जल्दी थक जाता है और आपकी दिमागी थकान ज्यादा रहती है, तो ये सब आंखों के कमजोर होने के लक्षण होते हैं। चाहे आपको कितने भी बड़े नंबर का चश्मा लगा हो, अगर आप इस नुस्खे को कुछ दिन फॉलो करेंगे तो आपका चश्मा तो बिल्कुल उतर जाएगा। लेकिन ये जो Remedy होती है एक दिन में काम नहीं करेगी। आपको ऐसा नहीं है कि एक दो दिन में चश्मा उतार देंगे, कुछ दिनों तक आपको रेगुलर खाना होगा और बाद में आप खुद कमेंट करके बताइएगा कि आपको कितना फायदा हुआ। हर तरह से फायदा देने वाली ये Remedy, बस आपको इसका सेवन जो है ना लिमिट में करना है। तो मेरे पास जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन में, यह है सफेद गोल मिर्च, जिसे इंग्लिश में व्हाइट पेपर कहते हैं। यह आंखों की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। सफेद गोल मिर्च पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें विटामिन होता है, आयरन होता है और भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को फायदा देने वाले होते हैं। और अगर आपकी आंखों की रोशनी बढ़ानी है, आंखों से चश्मा अगर आपको हटाना है, अपने दिमाग को शार्प करना है, तो दोस्तों आप सफेद गोल मिर्च का इस्तेमाल बताए तरीके से जरूर कीजिएगा। इसके बाद दूसरी सामग्री जो हमें लेनी है वह है सौंफ। दोस्तों सौंफ जो होती है इसमें भी पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। ये आपके दिमाग के लिए, आंखों के लिए बिल्कुल रामबाण होती है। सौंफ के अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है, जो मोतियाबिंद का प्रोसेस जो होता है ना, वो उसको यह धीमा कर देती है। इसके अलावा आपकी आंखों में अगर मोतियाबिंद हुआ है ना, तो सौंफ का इस्तेमाल करने से आपको फायदा मिलता है। लेकिन इन सभी सामग्रियों का इस्तेमाल करेंगे साथ में तो आपका मोतियाबिंद भी ठीक हो जाएगा। इसके बाद हमें जो तीसरी सामग्री लेनी है वह है मिश्री। अब ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको इसके अंदर ना चीनी का इस्तेमाल करना है और ना ही गुड़ का इस्तेमाल करना है और ना ही प्रसाद वाली मिश्री का इस्तेमाल करना है। आपको इस्तेमाल करना है डल्ले वाली मिश्री। ये जो धागे वाली मिश्री होती है ना, जिसे खड़ी मिश्री भी कहते हैं, अगर आप आंखों की Remedy बना रहे हैं तो इसी मिश्री का इस्तेमाल किया करें। आप छोटी मिश्री का इस्तेमाल ना करें जो पूजा पाठ में हम प्रसाद चढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, है ना। आप धागे वाली मिश्री का ही इस्तेमाल कीजिएगा, चाहे आप इसे गर्मी में खा रहे हैं या फिर सर्दी के मौसम में खा रहे हों। ये आपको बहुत फायदा देगी। इसका जो मेजरमेंट है मैं आपको एक साथ बता दूंगा। अब अगली चीज आपको लेनी है वह है बादाम। हमारे पास ये देखिए, ये बादाम है। बादाम का तो आपको पता ही है, पोषक तत्वों से भरपूर होता है। आप किसी भी तरह से इसका सेवन करें, पानी में भिगो कर सेवन करें, इसका लड्डू बनाकर खाएं या फिर खीर में डालकर खाएं, है ना, आपको ये फायदा ही देता है। अगर आप इसे इस Remedy में इस्तेमाल करके खाते हैं ना, तो आंखों के लिए और दिमाग के लिए बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं। तो हमारे पास ये चार तरह की सामग्री है। अब इसका मेजरमेंट देख लीजिए, आपको कितनी कितनी मात्रा में कौन सी सामग्री लेनी है, ध्यान दीजिएगा। तो आपको यहाँ पर मोटी वाली सौंफ लेनी है। आप जो हरी सौंफ खाते हैं पतली वाली, उसका इस्तेमाल नहीं करना है। जो बारीक आती है आपको इस तरह का मोटी वाली सौंफ लेना है। यहाँ पर आपको 100 ग्राम मोटी वाली सौंफ लेना है, 100 ग्राम बादाम लेने हैं। अब हमें मिश्री कितनी इस्तेमाल करनी है देखिए, 100 ग्राम मोटी सौंफ, 100 ग्राम बादाम, इन दोनों को मिलाकर जितनी क्वांटिटी होती है, यानी 100 100 ग्राम 200 ग्राम हुआ, तो इन दोनों के वजन के जितना आपको इसमें मिश्री मिलाना है, यानी 200 ग्राम हमें मिश्री ले लेनी है। अब इसमें हमें सफेद गोल मिर्च मिलाना है 20 ग्राम की मात्रा में। 100 ग्राम बादाम और 100 ग्राम सौंफ लिया हो, उसका दसवां भाग आपको सफेद गोल मिर्च लेनी है। अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो 20 ग्राम सफेद गोल मिर्च के जगह पे 10 ग्राम सफेद गोल मिर्च ही इस्तेमाल कीजिएगा। इन सभी चीजों को पीसकर इसका पाउडर बना लेना है। देखिए हमने पाउडर तैयार कर लिया है। इसके साथ में एक Remedy और बताऊंगा जिससे आपकी आंखों की रोशनी बहुत ही जल्दी बढ़ेगी और चश्मा भी जल्दी उतरेगा और साथ ही दोस्तों दिमाग भी अच्छा होगा। आपको एक गिलास गुनगुने दूध के साथ इस पाउडर का सेवन करना है। अगर बड़ों को दे रहे हैं तो दो चम्मच दीजिए, बच्चों को दे रहे हैं तो एक चम्मच भर के दीजिए, लेकिन इससे ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। जरूरत से ज्यादा खाई की चीज नुकसान कर सकती है। तो बड़ों को यहाँ पर दो चम्मच देना है, दो टीस्पून, और बच्चों को दे रहे हैं तो वन टीस्पून दीजिएगा। आप चाहें तो पाउडर का फांकी लेकर ऊपर से दूध पी लें या फिर दूध में मिक्स करके पी लें। इसी तरीके से आप बच्चों को भी दे सकते हैं। वैसे इतना ज्यादा स्वादिष्ट होता है कि आप जब इसे बच्चों को देंगे ना तो बच्चे वैसे भी इसको नहीं छोड़ने वाले हैं। बेहद ही स्वादिष्ट होता है ये। खाने में भी आपको स्वादिष्ट लगेगा और दूध के साथ मिलाकर पीने में भी स्वादिष्ट लगेगा। और इस पाउडर को किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर स्टोर कर दीजिएगा। अगर आपके पास कांच की जार है तो उसमें भी भरकर रख सकते हैं और इसको रूम टेम्परेचर पे ही रखें। दोस्तों फ्रिज में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसे महीने भर तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों देखिए, यह है चुकंदर, बीटरूट कहते हैं। चुकंदर आंखों के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। आंखों के साथ साथ ये आपके हार्ट के लिए अच्छी होती है। रोजाना इसका सेवन करने से आपके शरीर में खून भी बनता है। आप इसका सेवन रोजाना कीजिए। आप चुकंदर का जूस निकाल कर पीजिए या फिर चुकंदर गाजर का जूस अभी बाजार में मिलता है उसका जूस निकाल कर पी सकते हैं या फिर इसका सलाद के रूप में सेवन कर सकते हैं। लेकिन आप चुकंदर का सेवन जरूर नियमित रूप से करें, आपको फर्क जरूर दिखेगा। इसके अलावा तीसरा तरीका बता रहा हूं, आपको सरसों का तेल लेना है और अपने पैरों के तलों पर इससे मालिश करनी है। रात को सोने से पहले रोजाना सरसों के तेल से मालिश कीजिए, इससे आपकी आंखों की रोशनी बहुत तेजी से बढ़ेगी। तो मैंने आपको यहाँ पर तीन तरीके बताए हैं, तीनों ही तरीके बहुत ही फायदेमंद हैं। सबसे पहले आपको इस चूर्ण को बनाकर रोजाना लेना है। इसके अलावा चुकंदर का जूस पीजिए या फिर चुकंदर गाजर का जूस मिलता हो उसका सेवन कीजिए या फिर चुकंदर को डाइट में शामिल कीजिए। किसी भी तरीके से चुकंदर को डाइट में लीजिए। और तीसरा मैंने आपको बताया सरसों तेल से तलों की मालिश करनी है। पैरों के तलों की मालिश करके सोइएगा तो इससे नींद भी बहुत अच्छी आएगी और आंखों की रोशनी भी बढ़ेगी। तो दोस्तों आज इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।